Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, मैं Physical Education की Chepter Wise MCQ questions का प्रैक्टिस करा रही हूँ, जो Sports Psychology यानी कि खेल मनोविज्ञान का यह पांचवा पार्ट है। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कंपटीशन एग्जाम, चाहे वह किसी भी स्टेट का हो, TGT, PGT, KVS, NVS, LT, Rajasthan PTI, DSSB, इन सभी का सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ने के लिए मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा videos previous year MCQs question पर बनाए गए हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। एंड दोस्तों, जो मैं प्रैक्टिस करा रही हूँ Chepter Wise MCQs का, इसका प्रैक्टिस डेली बेसिस पर करते रहिए। तो चलिए चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों, क्वेश्चन है कि फिलोसॉफी यानी कि दर्शन शास्त्र, दर्शन का उदय किस देश में हुआ? तो दोस्तों, इसका उदय हुआ ग्रीस यानी यूनान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस फिलोसॉफी में सत्यम शिवम सुंदरम को सबसे ऊंचे लक्ष्य पर रखा गया? ठीक है, किस फिलोसॉफी यानी दर्शन शास्त्र में, किस दर्शन में सत्यम शिवम सुंदरम को सबसे ऊंचे लक्ष्य पर रखा गया है? तो किसमें रखा गया है? आइडियलिज्म यानी कि आदर्शवाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बॉडी ब्यूटीफुल को सबसे ज्यादा महत्व किस दर्शन शास्त्र में दिया गया है? तो इसको भी दिया गया है आइडियलिज्म यानी कि आदर्शवाद में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दार्शनिक ने माइंड और बॉडी को एक साथ बताया है? तो इसको माइंड और बॉडी को एक साथ बताया है अरस्तु ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साउंड बॉडी है जे साउंड माइंड, किस दार्शनिक ने इसका प्रचार किया या यह शब्द किसका है? Sound body has a sound mind यानी कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क रहता है, इस बात को कहे हैं अरस्तु ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेचुरलिज्म, नेचुरलिज्म फिलोसॉफी को किस दूसरे नाम से जाना जाता है? ठीक है, नेचुरलिज्म फिलॉसफी को कौन सी फिलॉसफी कहा जाता है? तो इसको प्रकृतिवाद बोला जाता है। जैसा कि दोस्तों, प्रकृतिवाद के प्रतिपादक हैं यानी प्रवर्तक हैं रूसो।
और ये प्रकृतिवाद जो है इसके प्रवर्तक रूसो हैं और इस ये केंद्र बिंदु विश्व के भौतिक तत्व को मानते हैं। और प्रकृतिवाद का कहना है कि सत्य जो है वो प्रकृति के भौतिक अस्तित्व में निहित है। केवल भौतिक संसार को सत्य यानी प्रकृति जीवन मृत्यु, प्रकृति जीवन मूल्यों का ही स्रोत है तथा यह प्रत्येक व्यक्ति के विकास का निर्धारण करती है, व्यक्ति के आत्म विकास तथा वृद्धि की ओर संकेत करती है। यानी इनका कहना है कि मनुष्य एक जीव है, उसका आचरण एवं व्यवहार मुख्य रूप से रूप से उसके एक प्रकार से प्राकृतिक जीव होने का परिणाम है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्राग्मेटिज्म। प्राग्मेटिज्म फिलोसॉफी को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? प्राग्मेटिज्म यानी कि प्रयोगवाद। प्राग्मेटिज्म यानी कि प्रयोगवाद को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? तो प्राग्मेटिज्म को एक्सपेरिमेंटिज्म या डिवेइज्म के नाम से जाना जाता है। ठीक है, इसको दोस्तों व्यवहारवाद भी कहते हैं, कंफ्यूज मत होइएगा। इसी प्राग्मेटिज्म फिलोसॉफी को एक्सपेरिमेंटिज्म और डिवेइज्म भी बोला जाता है। ठीक है, और इसको व्यवहारवाद भी बोला जाता है, ये ध्यान में रखिएगा। व्यवहारवाद यानी प्रयोगवाद जो है, यानी जो एक्सपेरिमेंटिज्म है, प्राग्मेटिज्म है, यानी प्रयोगवाद में मुख्य रूप से अनुभव को मुख्य माना गया है, क्योंकि ये भी पूछा जाता है क्वेश्चन कि प्रयोगवाद या व्यवहारवाद किसको सबसे ज्यादा महत्व देता है, तो ये अनुभव को महत्व देता है। प्रयोगवाद किसको? प्रयोग को, यानी कि अनुभव को। जितना आप प्रयोग करेंगे उतना ही आपके पास अनुभव होगा, यानी व्यवहारिकता, दक्षता एवं अनुभव, यानी कि सफलता एक अनुभव की कुंजी है। व्यवहारवादी, व्यवहारवाद यानी प्रयोगवाद का क्या कहना है कि सफलता एक अनुभव की कुंजी है, यानी यह अनुभव को मेन मानता है। ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राग्मेटिज्म का दार्शनिक किसे कहा जाता है? प्राग्मेटिज्म यानी कि एक्सपेरिमेंटिज्म यानी कि प्रयोगवाद या व्यवहारवाद, इसके प्रवर्तक कौन है? इसके प्रवर्तक हैं जॉन डीवी, इसलिए इसको ड्यूइज्म भी बोला जाता है। ठीक है, जॉन डीवी और इसके समर्थक जॉन डीवी के साथ साथ हैं फ्रांसिस बेकन, विलियम जेम्स आदि। ठीक है, मुख्य प्रवर्तक है जॉन डीवी, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आइडियलिज्म यानी आदर्शवाद के दर्शन शास्त्री कौन है? तो जैसा कि दोस्तों आदर्शवाद के दर्शन शास्त्री हैं प्लेटो तथा अरस्तु। कौन है आदर्शवाद के दर्शन शास्त्री? प्लेटो तथा अरस्तु। ठीक है, और आदर्शवाद की जो उत्पत्ति हुई है वो विचारवाद से हुई है। कभी-कभी क्वेश्चन दोस्तों कई बार पूछा गया है कि आदर्शवाद किस पर आधारित है, तो आदर्शवाद आइडियोलॉजी यानी कि आइडिया मतलब विचार, विचार पर आधारित है। आदर्शवाद किस पर आधारित है? विचार पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रियलिज्म यानी यथार्थवाद की शुरुआत किन दर्शन शास्त्रियों ने किया था? यथार्थवाद की शुरुआत किन दर्शन शास्त्रियों ने किया था? इसका सही जवाब है अरस्तु। मेन है अरस्तु, इनके साथ साथ है सेंट थॉमस, एक्विनास, डेस्क्रेटस आदि। यथार्थवाद में क्या है कि यह भौतिक तत्व को मेन मानता है और जो जिस तरह का है, यथार्थ का अर्थ है यथार्थवाद, यानी कि जो वस्तु जैसे है उसी रूप में उसको स्वीकार करना, यानी कि यह कहता है कि हमें सृष्टि को उसी रूप में उपयोग करना चाहिए जिस रूप में वह हमारे सामने आती है। यानी कि इसका कहना है यथार्थवाद का कि सत्य वही है जो हमारे सामने आता है या हमारे समक्ष है, ठीक है। सत्य की खोज वैज्ञानिक ढंग से ही की जा सकती है, इस प्रकार से इसमें वर्णन किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अरस्तु नामक दर्शन शास्त्री का जन्म यूनान में कहाँ हुआ था? तो अरस्तु का जन्म यूनान के स्टेजिरा में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? स्टेजिरा में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरस्तु द्वारा शुरू किए गए स्कूल जिसको लेजियम कहा जाता था उसे दूसरे किस नाम से जाना जाता था? तो अरस्तु द्वारा द्वारा जो स्कूल शुरू किया गया था जिसको लेजियम कहा जाता था, उस लेजियम को दूसरे किस नाम से जाना जाता था उस समय? पेरीपेटेटिक नाम से। किस नाम से? पेरीपेटेटिक नाम से जाना जाता था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरस्तु किसके अनुयायी थे? ठीक है, अरस्तु किसके अनुयायी थे? तो ये प्लेटो के अनुयायी थे। दोस्तों ध्यान से आप देखेंगे कि आप तीन नाम सुकरात, प्लेटो, अरस्तु इस सीक्वेंस से लेंगे, आप कभी नहीं भूलेंगे। सुकरात, प्लेटो, अरस्तु का मतलब सुकरात का शिष्य प्लेटो और प्लेटो का शिष्य अरस्तु, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी विशेषता सीखने से संबंधित नहीं है? ऑप्शन है व्यवहार में स्थायी परिवर्तन, नवीन प्रतिक्रियाओं को अर्जित करना, ये भी है, व्यवहार में स्थायी परिवर्तन ही सीखना है, ये भी सही है। उद्दीपन अनुक्रिया के मध्य असाहचर्य नहीं, दोस्तों यह गलत है, क्योंकि उद्दीपन अनुक्रिया के मध्य साहचर्य स्थापित करना ही सीखने से संबंधित है, असाहचर्य नहीं, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। एंड डी है प्रशिक्षण एवं निरीक्षण पर आधारित, तो सीखना परीक्षण प्रशिक्षण और निरीक्षण पर आधारित होता है, यानी कि हमारा जो सीखना है वह संबंधित किससे है? व्यवहार में स्थायी परिवर्तन से है, नवीन प्रतिक्रियाओं को अर्जित करने में है, प्रशिक्षण एवं निरीक्षण पर आधारित है, जबकि किस पे आधारित नहीं है? उद्दीपन अनुक्रिया के मध्य असाहचर्य। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे।
कोई भी डाउट होगा दोस्तों आप मुझे कमेंट में जरूर बताइए, उसका मैं निदान करने की पूरी कोशिश करूंगी। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।